नमस्कार साथियों, मैं हूं आज़ाद और आप देख रहे हैं adda247 IAS YouTube channel. साथियों, मोहम्मद फैजल इस समय चर्चा में है। जानते हैं आखिर मोहम्मद फैजल क्यों चर्चा में है और कौन है ये? तो सबसे पहली बात, मोहम्मद फैजल इस समय पर चर्चा में इसलिए हैं क्योंकि लोकसभा सचिवालय ने उनकी सदस्यता को बहाल कर दिया है। और वास्तव में ये है कौन? तो ये लक्षद्वीप से लोकसभा सांसद हैं मोहम्मद फैजल। मोहम्मद फैजल पर एक मामला दर्ज कराया गया था केरल हाईकोर्ट में, जिसके चलते 11 जनवरी को मोहम्मद फैजल की सदस्यता को समाप्त कर दिया था लोकसभा सचिवालय ने। इस मामले की सुनवाई केरल उच्च न्यायालय में 25 जनवरी को हुई। तो 25 जनवरी को ही मोहम्मद फैजल ने यह दरख्वास्त भी की कि हमारी सदस्यता को बहाल किया जाए, लेकिन उस समय पर लोकसभा सचिवालय ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। तो इस बात को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की मोहम्मद फैजल ने। तो 29 मार्च को उनके मामले को लेकर के सुनवाई की तारीख निर्धारित की गई, लेकिन इससे पहले ही लोकसभा सचिवालय ने उनकी सदस्यता को बहाल कर दिया है। तो आपको दो बातें ध्यान रखनी है। अभी अभी आपने राहुल गांधी के मामले में देखा कि लोकसभा सचिवालय किसी भी सदस्य को अयोग्य ठहरा सकता है। तो दूसरी बात आपको यह भी याद रखनी है कि अयोग्य ठहराने के अलावा अगर कोई व्यक्ति अयोग्य है तो उसकी पुनर्बहाली भी लोकसभा सचिवालय ही कर सकता है। तो इस तरह की आपको और जानकारी चाहिए तो आप जुड़िए adda247 IAS YouTube channel पर मेरे साथ सुबह 7 बजे। Thank you so much.